राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin Deol में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान की रोपाई करते समय हमें कौन से खाद का उपयोग करना चाहिए, वह कितनी मात्रा में करना चाहिए। किसान भाइयों, धान की रोपाई करते समय Npk या Dap इन दोनों में से जो सबसे अच्छा खाद है, जो सबसे उपयुक्त खाद है हमारी धान की रोपाई के समय, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। Npk और Dap इन दोनों के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं कि इन दोनों में से सबसे अच्छा खाद कौन सा है जो हमारे धान की पैदावार को भी बढ़ाए, धान की ग्रोथ को भी बढ़ाए और धान के अंदर टिलरिंग को भी बढ़ा करके चले। कुल मिलाकर बात मतलब कहने का यह है कि आपके धान की फसल के लिए सबसे उपयुक्त और सबसे सर्वोत्तम खाद Npk है या फिर Dap. यदि किसान भाइयों अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे निवेदन है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको इस चैनल पर बहुत बहुत अच्छी जानकारियाँ दी जाती हैं। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक कि धान की रोपाई करते समय हमें Npk डालें या फिर Dap. किसान भाइयों, पहले हम बात कर लेते हैं Npk के बारे में। तो किसान भाई, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, यानी कि Npk के अंदर बारह बत्तीस सोलह, यानी कि नाइट्रोजन होता है बारह परसेंट, फास्फोरस होता है बत्तीस परसेंट और सोलह परसेंट होता है इसके अंदर पोटास। किसान भाइयों, Npk को आप एक संपूर्ण खाद कह सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि किसी भी फसल के लिए सबसे ज़रूरी जो पोषक तत्व होते हैं, सबसे ज़रूरी जो खाद होते हैं, वो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, ये तीनों होते हैं। यदि किसी भी फसल को आप इन तीनों का कॉम्बिनेशन दे देते हैं तो वो फसल जो है काफ़ी अच्छी तरीके से नीचे से ही जड़ लेकर के चलेगी, यानी कि टिल्लिंग लेकर के चलेगी, ग्रोथ बढ़ाएगी और जो उसकी जड़ों का विकास होगा, जड़ों का विकास तेज़ी के साथ होगा और लास्ट में जाकर के आपकी फसल का जो उत्पादन होगा किसान भाइयों, वह काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसलिए आप Npk बारह बत्तीस सोलह का उपयोग भी कर सकते हैं। अब बात कर लेता हूं Dap के बारे में। तो किसान भाई, Dap जो है इसके ये होता है डाई अमोनियम फास्फेट। इसके अंदर किसान भाइयों यूरिया और फास्फोरस इन दोनों की मात्रा दी हुई होती है, जबकि इसके अंदर पोटास जो है नहीं है, यानी कि ये एक, इसे आप एक कंप्लीट खाद नहीं कह सकते। किसान भाइयों, यदि आप Dap का उपयोग करना चाहते हैं तो आपको इसके अंदर अलग से 20 से लेके 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से पोटास की आवश्यकता आपको पड़ेगी और तब आप Dap का उपयोग अपनी धान की फसल के अंदर कर सकते हैं। तो यानी कि अगर इन दोनों में से एक की बात की जाए तो किसान भाइयों, आपको जो है अपनी धान की रोपाई करते समय Npk का उपयोग करना चाहिए। अब इसका उपयोग आप किस समय करेंगे इसके लिए मैं आपको बता दूं किसान भाई, जिस समय पर आप धान की रोपाई करेंगे, या तो धान की रोपाई करने से एक दिन पहले या फिर एक से दो घंटे पहले आप अपने खेत के अंदर Npk डाल दीजिए, या फिर किसान भाई धान की रोपाई के कम से कम सात से लेकर आठ दिन के बाद आप अपने खेत के अंदर Npk बारह बत्तीस सोलह डाल दीजिए। यदि मैं इसकी मात्रा की बात करूं तो लगभग 45 से लेकर 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको Npk बारह बत्तीस सोलह अपनी धान की रोपाई के बाद डालना चाहिए और ऊपर से आप एक सिंचाई कर दीजिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके धान के अंदर काफ़ी अच्छी तरीके से टिलरिंग होकर के चलेगी, ग्रोथ होगी और पैदावार भी आपका धान जो होगा वो बहुत ही अच्छा और बहुत ही शानदार तरीके से निकाल करके देगा। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूँ। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।